नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करूंगा रोबोटिक्स के ऊपर। रोबोटिक्स इंजीनियरिंग में कितना सैलरीज मिलता है, कितना स्कोप है और यहाँ पे कौन सा कौन सा ब्रांच एलिजिबल रहता है, पूरा डिटेल्स जानकारी दूंगा इस वीडियो में। तो चलिए शानदार और इंटरेस्टिंग वीडियो स्टार्ट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, mechanical, electrical, electronics and computer science, ये चार ब्रांच को कंबाइन करके या ये चार ब्रांच का कॉम्बिनेशन Robotic engineering. देखिए दोस्तों, अगर आप ये चार ब्रांच से बिलोंग करता है तो आपका पास बहुत बड़ा एडवांटेज है रोबोटिक्स इंजीनियरिंग सीखने का। रोबोटिक्स इंजीनियरिंग के ऊपर स्पेशल ब्रांचेस भी है, आप चाहे तो वो ब्रांच ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे बीटेक या बीई डिग्री आपका पास रहे तो आपको बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी मिल जाएगा इंडस्ट्री में। दोस्तों बहुत सारे टाइप का रोबोट्स होता है, इंडस्ट्रियल रोबोट्स होता है, मेडिकल रोबोट्स होता है, पर्सनल रोबोट्स होता है। मैं बात करूंगा इंडस्ट्रियल रोबोट्स के ऊपर। इंडिया में ज़्यादातर इंडस्ट्रियल रोबोट्स चलता है। जैसा कि मैंने ऑटोमोबाइल सेक्टर में तीन साल से काम कर रहा हूँ, बहुत सारे रोबोट्स मैंने देखा हूँ, बहुत सारे रोबोटिक्स इंजीनियर के साथ बात किया हूँ। इंडिया में सबसे ज़्यादा ऑटोमोबाइल सेक्टर में रोबोट यूज किया जाता है। देखिए दोस्तों, रोबोट्स क्या होता है? रोबोट्स ह्यूमन माइंड जैसा लीड करने वाला एक मशीन है, जहाँ पे प्रोग्राम सेट किया जाता है और वो मशीन ह्यूमन जैसा एक्ट करते हैं। तो दोस्तों दुनिया बदल गया, वक्त बदल गया, Robotic का ज़माना आ गया। अभी जो दो हज़ार बाईस से हम लोग गुजर रहा हूँ, पूरा डिजिटल इंडिया है। यहाँ पे ए आई का बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। अगर आप चाहे इसी वक्त रोबोटिक्स इंजीनियरिंग ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप mechanical, electrical, electronics and computer science ये सारे ब्रांच से बिलोंग करता है तो फिर भी आपका पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। अगर दोस्तों यहाँ पे सैलरीज का बात किया जाए तो रोबोटिक्स इंजीनियर को इनिशियल स्टेज में बहुत ज़्यादा सैलरीज नहीं मिलता है। जब टाइम के साथ साथ आपका एक्सपीरियंस बढ़ते रहेगा, सैलरीज भी बढ़ते रहेगा। बहुत सारे रोबोटिक्स इंजीनियर लाखों में पैकेज पाते हैं। तो दोस्तों रोबोटिक्स इंजीनियरिंग के ऊपर अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप जाके रोबोटिक्स इंजीनियरिंग ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं, इंजीनियर्स हैं, आपका मन में कोई भी सवाल रहे तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। Next Q and A video में हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपका सवाल को पिक किया जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो पे एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नया हो जाए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकॉन दबा देना। मैंने इस चैनल पे online earning related, job related, career booster related, engineering related video daily सुबह ग्यारह बजे लाता रहता हूँ। मुलाकात होगा कल सुबह ग्यारह बजे नया वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।